एक बड़ा साप धीरे धीरे इस लड़के की ओर आने लगता है। अब दर के मारे इस लड़के के पैर मानों वहीं पर जम जाते है। इतने बड़े साप को अपने बिलकुल पास देखकर लड़के को लगने लगता है कि बस अब वो मरने वाला है। परन्तु ये साप तो अच आपकील निकलने के बाद ये साप बुरी तरह चिलाने लगता है, जिसका रण लड़के को लगने लगता है कि शायद अब ये साप इसे खा जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, वास्तव में ये साप चिला कर इस लड़के को धन्यवाद कह रहा होता है, अब लड़के को धन्यवाद करके ये साप वहां से चला जाता है परंतु इस लड़के की समस्या यहीं खतम नहीं होती कुछ समय बाद इस लड़के को एक भयानक आवाज सुनाई देती है जिसे देखने के लिए ये जैसे ही पीछे मुड़ता है इसे इसके पीछे एक बड़े आकार का डाइनसो किसी जानवर को खाते हुए दिखाई देता है